बच्चों की हाइट न बढ़ने के मुख्य रूप से तीन कारण हैं। एक, जिन बच्चों को थायराइड, पैराथायराइड की या पिट्यूटरी ग्लैंड की कोई प्रॉब्लम होती है, इसके कारण से हाइट नहीं बढ़ पाती है। तो बच्चों को शीर्षासन, सर्वांग आसन, हलासन, चक्रासन, पश्चिमोत्तानासन, ये पाँच आसन ज़रूर करवाया करें। इससे थायराइड, पैराथायराइड और पिट्यूटरी ग्लैंड की जो भी अनियमितता होगी वो ठीक हो जाती है। ये एकदम टेस्टेड बात है और ये साइंटिफिकली प्रूवन ट्रूथ आपको मैं कह रहा हूँ। दूसरा, हाइट कम होने का कारण होता है बच्चों को न्यूट्रिएंट्स, माइक्रो न्यूट्रिएंट्स पूरे नहीं मिल पाते। मैंने देखा है देश विदेश में जिन घरों में बच्चों को पूरा पोषण मिलता है, माने उनको calcium, phosphorus, protein, vitamins, nutrients, micro nutrients, vitamins खाने के लिए, शरीर के विकास के लिए, क्योंकि हड्डी बढ़ती है तो हाइट बढ़ती है, तो हड्डी को बढ़ाने के लिए दूध और दूध से भी ज्यादा दही उपयोगी होता है। ये एकदम टेस्टेड बात है। तो बच्चों को दही जरूर खिलाएँ, सुबह दही, सुबह दोपहर दो समय दही खिला सकते हैं, रात को दूध पिला सकते हैं। उस दूध में उनको शतावर दे सकते हैं बच्चों को, अश्वगंधा या शतावर या दोनों मिला करके एक एक ग्राम दे सकते हैं। तो ये पोषण पूरा मिलना चाहिए। तीसरा, किसी किसी को जेनेटिकली हाइट कम होती है तो उसमें भी सुधार की गुंजाइश है। माने मैंने देखा है जिनके माता पिता की हाइट पाँच फीट सात इंच थी, उनके बच्चे छः छः फीट के होते हैं। तो आपके भी बच्चे, उनकी लगभग पाँच इंच तक हाइट बढ़ने की संभावना है जो मैं आपको बता रहा हूँ। जेनेटिकली भी यदि किसी की हाइट नहीं है अच्छी तो उनको भी जो उपाय बताए इनसे जरूर लाभ होगा। और ये पॉइंट पे दबा लेना, ये थायराइड का पॉइंट है। मैं आ, कुछ उपाय बता दे रहा हूँ। ये थायराइड का पॉइंट है, ये हाइट भी इससे बढ़ती है, थायराइड, पैराथायराइड, और यहाँ अंगूठे में दबाने से पिट्यूटरी ग्लैंड भी एक्टिवेट हो जाता है। तो ये हाइट बढ़ाने के लिए यहाँ से दबाएं, टॉन्सिल के लिए यहाँ से दबाएं, दर्दों के लिए पीछे यहाँ से दबाएं, स्ट्रेस के लिए और साइनस के लिए ये टॉप पर दबाएं, और लेफ्ट साइड में यहाँ हार्ट के लिए, इधर नीचे यहाँ डायबिटीज़ के लिए, पहली दूसरी उंगली के यहाँ इधर से यहाँ पर माने सबसे छोटी कनिष्ठा और अनामिका इनके नीचे यहाँ से कान के लिए, बीच में यहाँ उसके लिए फेफड़े के लिए, और तर्जनी और मध्यमा इनके बीच में यहाँ जो है आँख के लिए, ये एक्यूप्रेशर के पॉइंट्स हैं, यहाँ या आंतों के लिए, हथेली के बीच में किडनी के लिए, सब पॉइंट दबा करके इसको दबाते हैं। यहाँ बवासीर के लिए पॉइंट है, यहाँ धातु रोगों के लिए पॉइंट होते हैं।